इस वक्त की बड़ी खबर सिवान जिले के बसंतपुर प्रखंड से आ रही है, जहां बसंतपुर प्रखंड में अभी अभी दो व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। तो ये बड़ी खबर सबसे पहले आपको हम अपने न्यूज टीवी सिवान चैनल के माध्यम से दिखा रहे हैं, जहां बसंतपुर थाना के एक स्टाफ और बसंतपुर ब्लॉक के एक स्टाफ का पॉजिटिव रिपोर्ट आया हुआ है। बसंतपुर थाना के दो कर्मी कोरोना संक्रमित होने पर थाना में भय का वातावरण बना हुआ है। वहीं शुक्रवार को बसंतपुर मुख्यालय में आपदा प्रबंधन जीवन रक्षक संस्थान के अध्यक्ष सह एनडीआरएफ सदस्य चंदन प्रसाद के मार्गदर्शन संस्थान के सचिव सह पैक्स अध्यक्ष बालेश्वर राय के नेतृत्व में संस्थान के कर्मी चंदन कुमार राम को सुरक्षा कवच पीपीई किट पहनाकर सोडियम हाइपोक्लोराइड व ब्लीचिंग पाउडर का घोल तैयार कर ऑटोमेटिक मैनुअल मशीन से थाना परिसर में दवा का छिड़काव किया गया ताकि कोरोना संक्रमण से बचा जा सके। वहीं आपको हम बता दें कि आपदा प्रबंधन जीवन रक्षा संस्थान के द्वारा सार्वजनिक स्थल एवं कार्यालय समेत सभी जगह सैनिटाइज का छिड़काव किया जा रहा है। आमजन को मास्क लगाने एवं हाथ धोने की हिदायत भी दी जा रही है। तो एक बार फिर आपको हम बता दें कि बसंतपुर थाने के दो कर्मी कोरोना संक्रमित होने पर थाना में भय का वातावरण बना हुआ है। तो इसी तरह की और भी ताज़ा ताज़ा खबरों की अपडेट पाने के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel news TV Siwan को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्द ही हमारे YouTube channel news TV Siwan को सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन घंटी को जरूर दबा दें ताकि जब भी कोई ताज़ा खबर की अपडेट आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो ताज़ा खबरों की अपडेट पाने के लिए आप हमारे साथ लगातार बने रहिए और देखते रहिए न्यूज़ टीवी सिवान से संवाददाता नितिन तिवारी की रिपोर्ट।